दोस्तों, किसी भी विजुअल के अंदर लाइट के साथ साथ कलर भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। जब हम किसी भी पिक्चर की लाइट को एडजस्ट करते हैं तो इसके साथ साथ हमें उसके कलर्स को भी एडजस्ट करना पड़ता है। आप लोगों को याद होगा कि आप लोगों ने एलिमेंट्स ऑफ डिज़ाइन को जब पढ़ा था तो उस वक्त आप लोगों ने वार्म कलर्स और कूल कलर्स के बारे में भी जाना था। दोस्तों, हम फ़ोटोशॉप के अंदर Adjustment Panel में जाके कलर Balance के थ्रू किसी भी पिक्चर को वार्म या कूल बना सकते हैं, यानी कि उसके कलर्स को और उनके इफेक्ट को चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा हम ह्यू और सैचुरेशन की मदद से भी कलर्स के अंदर चेंजेस कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस लेसन में हम लोग ह्यू और सैचुरेशन और इसके अलावा कलर Balance को स्टडी करेंगे। दोस्तों, आप लोग इस वक्त अपनी स्क्रीन के ऊपर कुछ विजुअल्स देख सकते हैं। ये कुछ लैंडस्केप्स के विजुअल्स हैं। एक लैंडस्केप इनमें से बिल्कुल वार्म कलर पे मुश्तमिल है, जबकि दूसरा लैंडस्केप कूल कलर्स पे मुश्तमिल है। दोस्तों, हम लोग ये करने वाले हैं कि फ़ोटोशॉप में जाके जो वार्म कलर वाला विजुअल है उसको कूल कलर्स में कन्वर्ट करेंगे और कूल कलर वाले विजुअल को वार्म कलर्स में कन्वर्ट करेंगे। ये होगा कलर Balance के थ्रू। तो चलें चलते हैं फ़ोटोशॉप की तरफ और सीखते हैं colour balance, hue and saturation. सबसे पहले मैं इस लैंडस्केप को यहाँ पे ड्रैग करूँगा फ़ोटोशॉप के अंदर। आप ये देख सकते हैं, ये बहुत ही खूबसूरत एक इमेज है, फील्ड्स का एक विजुअल है और इसके अंदर आपको जो कलर्स नज़र आ रहे हैं वो वार्म कलर्स नज़र आ रहे हैं। अब हम देखने लगे हैं कलर Balance को। इमेज में जाके एडजस्टमेंट के अंदर हमारे पास यहाँ पे कलर Balance की ऑप्शन मौजूद है, जिसकी शॉर्ट की है कंट्रोल बी। जी हाँ, अगर हम कंट्रोल बी प्रेस करें तो फ़ोटोशॉप में हमारे पास ये एक नया डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाता है। यहाँ आप देख सकते हैं कि हमारे पास डिफरेंट कलर्स दिए गए हैं। सायान के सामने रेड, मजेंटा के सामने ग्रीन और येलो के सामने आप ब्लू को देख सकते हैं। अच्छा, अब सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि ये कलर्स बेसिकली एक दूसरे के सामने यहाँ पे हमें क्यों मिल रहे हैं।
दोस्तों, उसकी वजह बहुत ही सिंपल है। बेसिकली ये जो कलर्स हैं ये कॉम्प्लीमेंट्री कलर्स हैं। सयान रेड की ज़िद है, ग्रीन मजेंटा की और येलो ब्लू की। यानी कि अगर मैं इस नॉब को सयान की तरफ लेके जाऊं तो बेसिकली रेड कलर इस विजुअल में से कम होगा। इसी तरह से अगर मैं इसको रेड की तरफ लेके जाऊं तो सयान कम होगा, रेड इंक्रीज होगा। Same goes for magenta and green. ये देखें, ये आप देख सकते हैं। इसी तरह से अगर हम येलो की तरफ लेके जाएं तो ब्लू कम होगा, अगर हम ब्लू की तरफ लेके जाएं तो इस विजुअल में से येलो की क्वांटिटी कम हो जाएगी। अच्छा, फ़िलहाल मैं इसको यहाँ से करता हूँ कैंसल और हम आते हैं दूसरे मेथड पे। यहाँ से एडजस्टमेंट लेयर में जाके यहाँ पे हमारे पास मौजूद है जी कलर बैलेंस। ये देखें, ये एडजस्टमेंट लेयर ओपन हो गई है कलर बैलेंस की। अब हम यहाँ से इस विजुअल के जो कलर्स हैं उनको हम चेंज करेंगे। दोस्तों, क्योंकि ये थोड़े से वार्म कलर्स वाला इमेज है और हम इसको अगर कूल कलर वाला बनाना चाहें तो ये देखें, मैं थोड़ा सा सयान की तरफ लेके जाऊंगा, ग्रीन को मैं थोड़ा सा ऐड करूंगा और इस विजुअल में मैं थोड़ा सा ब्लू ऐड करूंगा। ये देखें दोस्तों, आप देख सकते हैं कि इस वक्त ये जो विजुअल है ये एक वार्म कलर वाले विजुअल से एक कूल कलर्स वाले विजुअल के अंदर कन्वर्ट हो गया है और ये इस वक्त आपको बिल्कुल एक कूल कलर्स वाला विजुअल दिख रहा है। अच्छा चलें अब एक और विजुअल ओपन करते हैं। ये देखें, ये एक और लैंडस्केप मैंने यहाँ पे आप लोगों के लिए रखा हुआ है। इसको हमने ड्रैग किया, बैकग्राउंड को हम करते हैं लेयर ज़ीरो और आप देख सकते हैं कि ये विजुअल हमें कुछ कदरे कूल नज़र आ रहा है। हम ये करते हैं कि यहाँ से हम आते हैं एडजस्टमेंट लेयर्स में और हम चूज़ करते हैं कलर बैलेंस को। और अब क्योंकि ये कूल कलर से मुश्तमिल है और हमने इसको थोड़ा सा अगर हम चेंज करना चाहें इसकी कलर वैल्यू तो डेफिनेटली हमें थोड़ा सा वार्म कलर्स की तरफ जाना पड़ेगा। तो मैं क्या करता हूँ, मैं इसमें थोड़ा सा रेड ऐड करता हूँ। ये देखें, आप चेंज देख सकते हैं विजुअल के अंदर। इसी तरह थोड़ा सा इसमें हम मैजेंटा ऐड करते हैं और हम इसमें थोड़ा येलो ऐड करते हैं। दोस्तों ये देखें, अगर मैं इस एडजस्टमेंट लेयर को जो कलर बैलेंस की मैंने यहाँ पे ऐड की हुई है इसको मैं ऑफ करके आपको विजुअल दिखाऊं तो ये आप देख सकते हैं बड़ी आसानी के साथ कि बिल्कुल जो उसकी कलर वैल्यू थी उस विजुअल की वो टोटली चेंज हो चुकी है। अच्छा, इसके अलावा आप एक और काम भी कर सकते हैं। इस विजुअल में किसी भी एरिया को सेलेक्ट करके, जिस तरह मैं क्विक सिलेक्शन टूल पे आता हूँ और मैं यहाँ से कुछ थोड़ा सा एरिया जो है वो अपनी मर्ज़ी से एक रफ सी उसकी एक सिलेक्शन लेता हूँ। जैसे ही मैंने फील्ड्स की सिलेक्शन ले ली है।
और अब मैं प्रेस करूंगा कंट्रोल बी। कंट्रोल बी जो है दोस्तों याद रखें शॉर्ट की है कलर बैलेंस की। यहाँ पे अब मैं अगर रेड ऐड करूं, थोड़ा सा मैजेंटा और थोड़ा सा येलो, तो ये देखें दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो कलर बैलेंस के थ्रू मैं चेंजेस कर रहा हूँ कलर में, वो सिर्फ मेरे सेलेक्टेड एरिया में हो रही हैं। तो इस तरह से आप किसी भी विजुअल में कोई भी एरिया सेलेक्ट करके कलर बैलेंस में जाके उस एरिया के कलर को चेंज कर सकते हैं। अच्छा जी, हम इस विजुअल को करते हैं क्लोज और एक नया विजुअल यहाँ पे लेके आते हैं। ये भी एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा विजुअल है। ये आप देख सकते हैं एक विंटेज कार आपको नज़र आ रही है और कुछ स्ट्रीट का एक विजुअल है। अच्छा, यहाँ पे अब मैं एक आपको एक नेक्स्ट ऑप्शन बताने लगा हूँ जो कि है ह्यू सैचुरेशन। दोस्तों इसकी शॉर्ट की है कंट्रोल यू। अगर आप कंट्रोल यू प्रेस करें या इमेज में जाके एडजस्टमेंट्स में यहाँ से आप ह्यू सैचुरेशन को चूज़ करें तो ये आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स आ जाएगा जिसमें आप देख सकते हैं दो इंपॉर्टेंट यहाँ पे ऑप्शंस हैं, ह्यू एंड सैचुरेशन। दोस्तों ह्यू का मतलब होता है कलर, ह्यू किसी भी कलर को कहते हैं। अब यहाँ पे अगर मैं ये ह्यू वाली नॉब को यहाँ से चेंज करना शुरू करूँ तो आप देख सकते हैं कि पूरा जो विजुअल है, पूरे विजुअल की यानी कि पूरे इमेज के जो कलर्स हैं वो चेंज हो रहे हैं। इसको मैं कैंसिल करता हूँ और अब ये आप देख सकते हैं, आपको समझ आ गई होगी कि ह्यू बेसिकली क्या है। जब आप ह्यू को चेंज करेंगे तो बेसिकली पूरे विजुअल के कलर्स जो हैं वो चेंज हो जाएंगे, उसके ऊपर किसी एक ख़ास कलर की डोमिनेंस आ जाएगी। अच्छा, सैचुरेशन जो है ये है बेसिकली अमाउंट ऑफ कलर। अगर मैं इसकी 100% सैचुरेशन कर दूं तो ये आप देख सकते हैं इस वक्त इस विजुअल के कलर्स आपको किस कदर शार्प और ब्राइट नज़र आ रहे हैं। ये बेसिकली इस विजुअल के कलर्स अपने मैक्सिमम पीक पे चले गए हैं। अब मैं क्या करता हूँ, मैं दोस्तों यहाँ से Adjustment Panel में आके ह्यू और सैचुरेशन की लेयर लेता हूँ और मैं कलर आपको चेंज करके दिखाता हूँ। ये आप देख सकते हैं कि गाड़ी का कलर जो है वो चेंज हो रहा है, लेकिन यहाँ पे एक प्रॉब्लम ये आ रही है कि जो पीछे स्ट्रीट है उसका कलर भी साथ साथ पूरे विजुअल का कलर चेंज हो रहा है। अब इसका क्या सोल्यूशन है दोस्तों? इसका सोल्यूशन बहुत ही सिंपल सा है। हम करते ये हैं कि हम यहाँ से क्विक सिलेक्शन टूल की मदद से ये जो गाड़ी है इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं। अभी फ़िलहाल मैं इसकी एक रफ सी सिलेक्शन ले रहा हूँ क्योंकि ये काम अभी मैं सिर्फ आपको समझाने के लिए कर रहा हूँ। जो एरिया अगर एक्स्ट्रा आ जाए सिलेक्शन में तो वो आप नेगेटिव यानी कि माइनस को होल्ड करके आप वापस लेके जा सकते हैं। चलें, मेरा ख्याल है कि ये सिलेक्शन इस वक्त काफ़ी डिसेंट सी सिलेक्शन हो गई है। अच्छा जी, अब ये मैंने गाड़ी सेलेक्ट कर ली। अब मैं प्रेस करता हूँ कंट्रोल यू और ये मेरे सामने ह्यू सैचुरेशन का डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया। अब यहाँ से अगर मैं इसकी ह्यू चेंज करूँ तो ये देखें दोस्तों, गाड़ी का कलर जो है वो ऑल टुगेदर हमने चेंज कर दिया।
ये हम गाड़ी का कलर ले आए हैं जी रेड पे। इसी तरह से हम इसको ब्लू में भी चेंज कर सकते हैं। जो कोई भी कलर आप चाहें वो आप यहाँ से गाड़ी का चेंज कर सकते हैं। अब ये देखें, ये जो अभी मैंने लास्ट में किया है, इसमें हुआ क्या है कि जो बाकी स्ट्रीट है उसका कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ, जबकि जो एरिया मैंने सेलेक्ट किया हुआ था, जो गाड़ी मैंने सेलेक्ट की हुई थी, उसका कलर जो है वो ऑल टुगेदर चेंज हो चुका है। तो इस तरह से दोस्तों आप लोगों ने देखा कि हम कलर बैलेंस, ह्यू और सैचुरेशन की मदद से किसी भी विजुअल में कलर की वैल्यूज़ को चेंज कर सकते हैं और उसके मूड को, पूरे विजुअल के मूड को ऑल टुगेदर चेंज करने की सलाहियत हम रखते हैं।